नमस्कार दस मिनित किचिन में आपका स्वागत है। आज आपको बहुत ही टेस्टी स्नेक बताएंगी हमारी गेस्ट मन्जुला। नमस्कार, नेनु इरोज छेव बए दी चकोडी लू इवनिंग स्नेक सीदी सायंद्रम तिनडान की छाला बांटूंदी इजी प्रोसेस कोडा मन्तोरगा छेसेस कोच्चू पदी निमिशा लोने टायाराई एट। इसे चकोडी कहते हैं और आंदु प्रदेश में यह बहुत खाया जाता है, लोग इसे बहुत पसंद करते हैं। आप सुबवे नाश्ते में खा सकते हो, शाम कुद चाय के साथ खा सकते हो तो आईए देखें चकोडी बनाने के लिए। इस नाश्टे का नाम है चकोडी, तो चकोडी बनाने के लिए हमें किस किस चीज की जरूरत पड़ेगी, हमने एक बाउल चावल का आटा लिया है, अगर ग्राम में देखें तो यह 170 ग्राम है, 200 ml पानी लिया है, बाउल से अगर हम नापते हैं, तो एक बाउल आटा, तो एक पाउल पानी, दो चम्मच हमने लिया है, कोकिंग आईल, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच हल्दी पाउडर, देड़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच नम्मक, और एक चम्मच अजवाइन, साबुत अजवाइन, तो आईए बनाना शुरू करते हैं, हमने एक कड़ाई लिये, गैस अन करके, गैस की उपर चड़ाई है, और मेजर्मेंट के हिसाब से जतना पानी लिया था, 200 ml पानी डाला है, दो तीन चम्मच पानी बचा लिया है, अब पानी को गरम करेंगे, इवि मनमू वेड़ी चेसको वाली, वेड़ी आइन तर्वाता, तायरू चेस विदानें चित्रुसों, इस पानी को वाइल करेंगे, नील वेडे इन तरवाता, अंदलो मनमू, टेबल स्पून आफ ट्रिलकरा एसकॉली एक चम्मत जीरा डालेंगे इसमें, पानी खॉलने के बाद, अलागे टेबल स्पून वाम एसकॉली एक टेबल स्पून अजवाइन डालेंगे अलागे माल मनू, रोची की सरीपड़ा उप और शीष कॉली दो टेबल स्पून नमग डालेंगे, आप स्वाधा रूसार डाल सकते हैं कारम कुदा टेबल स्पून अजवाइन तर शीष कॉली लाल मेल्च पाउडर दो टी स्पून अलागे चिटिकेडू पसपु कोड़ा वेश कोली हल्दी पाउडर एक टी स्पून अभी कंचम मुणिकीन तरवाता बनम कंचम कंचम पसपुन कोड़ा वेश कोड़ा थोड़ा थोड़ा करके चाबल का अटा डालेंगे और गैस के फ्लेम को सिम कर देंगे अब इसमें दो चममाच तेल डालेंगे कोकिंग वाईल इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब गैस के फ्लेम को आफ कर देंगे यह आंदर प्रदेश की बहुत फेमस रेसिपी है लेकिन पूरे साउथ में खाई जाती है अब इसको एक प्लेट से दस मिनिट के लिए ढखकर रख देंगे तो चावल का आटा फूल जाएगा और सॉप्ट हो जाएगा दस मिनिट बाद इसको ठाली में निकाल लेंगे यह ठंडा हो गया है इसको हाथ से अच्छी तरह से मसल के इसका सॉफ्ट डो तैयार करेंगे जब तक यह डो तैयार हो रहा है तक तक हमने गैस पे तेल चड़ा दिया है तब हमारा तेल गरम हो रहा है इसको रहा है इसको इस तरह से बनाएंगे इसको लंबा करेंगे इसको और फिर मोड देंगे इस तरह से बनाएंगे बहुत ही आसान ए बनाना और बहुत टेश्टी स्नेक बनके तयार होगा अब हम इसको तलेंगे इसको हलके हलके आज पे तल लेंगे तो ये बहुत कुरकुरा बनेगा आज बात भत्वाइब इसको देखें इस तरह से तलना है ये तल के तैयार हो गया है गुल्डन ब्राउन हो गया आप हम इसको बाहर निकाल लेंगे इसकी ये पहचान है जब ये तल जाएगा तो ये तेल के ऊपर आ जाता है देख्वार्टा से मदाना ऑग्यांगे तो देखिए यह तेल के ऊपर आ जाएगा गैस की फ्लेम को ओफ कर दिया है और यह देखिए चकोडी नाश्ता हमारा बनके तयार हो गया है आपने देखा कितना आसान है चकोडी बनाना तो आप भी बनाईए खाईए और खिलाईए और कमेंट्स में लिखके बताईए कि आपको आंदर प्रदेश की यह रेसिपी कैसी लगी अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज लाइक कीजिए, फ्रेंट्स और फैमली में शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ तब तक आप अपना ध्यान रखना, बाई बाई